हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ डॉक्टर फासिल हसन और मैं आपका स्वागत करता हूँ क्रेजी गार्डनिंग में तो फ्रेंड्स साथ हम बात करते हैं डबल चान्दी के प्लांट के बारे में और फ्रेंड्स यह देखने में बहुत ही ब्यूटिफुल प्लांट होता है और आप इसको अपने गार्डन्स को डेकोरेट करने में इसको यूज कर सकते हैं और यह काफी हार्डी प्लांट होता है मतलब इसको ग्रो करना कोई बहुत जादा न्यूक्लियार साइंस नहीं है कि में पीज़ाए डाद प्लांट देखने में यह बोहत ही बीज़ती ब्लांट होता है यह डीच कॉना तर्म ट्रम इस काफ़े पलनाया हूँ है कुन्कि इस को आपने पाले का है जास्केओधा बड़ा गेची ब vigil CB स्टैम यह स्टैम है वह काफी थीक है और इस लुकिंग वेरी ब्यूटिफूल इन फैक्ट तो इस प्लांटको यह साथ-ाथ-साल पुराना प्लांट हो चुगा है यह में एक नर्सरी से बहुत छोटा इतना छोटा प्लांट में लेकर के आया था जब मैंने इसको इस पॉर्ट में लगाया था एक्चुली ये इसे पहले एक पॉर्ट में था मैंने इसको दुबारा से रिपॉर्ट किया था तो friend यह actually double चांदनी है इसको हम double चांदनी इसलिए बोलते ही आप इसका flower देख रहे हो इसमें two rows हैं इसमें two worlds हैं one world and second world तो इसकी वजा से इन दो वर्ल की वजा से इसको double चांदनी बोलते हैं friend जो इसकी दूसरी वरायटी भी आती है जो simple चांदनी कहलाती है वो single world होती है और उसका जो फ्लार होता है वो फ्रेंट्स इस तरह का होता है like उस मे थोड़ी सीं गवल्लीव्स होती है और इस तरह से उसका légップ का structure कुछ इस तरह से होता है और वो single leaves ही होती है और यह आप देख सकते है इस तरह की वो leaves world leaves होती है और इसलिए इसको सिंगिल चांदनी बोलते हैं और यह मेरे पास जो वराइटी है यह डबल चांदनी की वराइटी है आप इसकी लीव्स देख सकते हैं बहुत ही ब्यूटिफुल लीव्स है और इस पर वैक्सी कोटिंग होती है जब आप हाद से कच करें तो आपको लगेगा कि यह काफी वैक्सी कोटिंग सी है इस पर और फ्रेंड्स इसको अगर हम इसकी स्वाइल की बात करें तो यह मैंने इसमें अभी उपर से गोबर की खाट डाली हुई है लेकिन आप देख सकते हैं इसको हमें वैल ड्रेंड स्वाइल की ज़रूरत पड़ती है तो वैल और उसकी वज़ता है फ्रेंड्स इसकी जो मौशन घोलडिं कैपसिटी होती है वो काफी आदेश हो जाती है तो म्ще civशन चाहले से क्या होता है कि प्लांट जो है वह कभी भी roads stress में नहीं रहता और फ्रेंड को continue and we have him last year रहती है और प्लांट फदर ग्रोथ करता रहता है। अब हम बात करते हैं कि इसको किस तरह का एंवारिनमेंट चाहिए, इसको हम किस तरह की कंडीशन्स में रख सकते हैं। मेंस कौन सा ऐसा प्लेस है जहां पर यह अच्छ से फ्लारिश करें। प्लांट इसको डारिक संलाइट बहुत पसंद है इस प्लांट को। आब इसको हमेशा ऐस स्थानों पर रखिये जहां पर सोरज की डारिक रॉष्णी पड़ती हो। और फ्रेंट जितने डारेक रोशनी से मतलब है कि इसको कम से कम दिन में 4 से 5 घंटे की सूरज की रोशनी चाहिए होती है अपना फोटो सेंथेसिस कंप्लीट करने के लिए और जब इसमें फोटो सेंथेसिस प्रोसेस अच्छ होता है तब ही आप देख सकते हैं कि मेरे इस प् क्योंकि मैं इस प्लांट को हमेशा इसको डारेक्ट सनलाइट में रखता हूं और सनलाइट में रखने की वज़ा से यह प्लांट जो है काफी अच्छ से ग्रो कर रहा है क्योंकि यह फ्लावरिंग प्लांट है तो फ्रेंड अब हम बात करते हैं इसके फर्टिलाइजर की त तो वहाँ पर आप liquid fertilizer दे सकते हैं तो liquid fertilizer के लिए आप banana peel extract का जो है वो यूज़ कर सकते हैं और आप एक महीने में दो बार यानि के 15 दिन में एक बार आप इसमें liquid fertilizer दे सकते हैं और फ्रेंड ये गोबर की खाद भी नहीं मिल पाती तो आपने सुना होगा उपले जो पहले लोग चूले में यूज़ करते थे एक इंधन की तरह उनका भी यूज़ कर सकते हैं तो आपको क्या करना है cow dung यानि के जो उपला होता है उसको ये उपला होता है उसको आप 3 मिन के लिए पानी में भीगो दें और जब उसमें पानी में भीग जाये तो उसके water को भी आप यूज़ कर सकते हैं और डारेक्ट ये cow dung जो है ये ये भी आप यूज़ कर सकते हैं इससे भी क्या होता है कि एक mulch का काम करता है ये आप देख रहे हैं ये मैंने एक mulch किया है इसकी mulching से जो water holding capacity है इस pot की ये मेरे पास terracotta pot है और इसकी जो mulching capacity है इस गोबर की खाथ की वज़ा से वो बहुत अच्छी हो गई है तो कभी भी ये plant water stress condition में नहीं रहता लेकिन कभी क्या होता है कि कभी जब मुझे लगता है कि आज 3-4 तीन दिन हो गया है पानी दिये हुए या चार दिन हो गया है तो उसमें एक बार पानी watering की जाती है plant की friends अब बात करते हैं इसकी pruning की कि इसको किस तरह से pruning किया जाए तो friends समझ लीजिए pruning जो है बहुत ही important step होता है किसी भी plant की growth को enhance करने के लिए तो pruning के लिए जैसे flowering plant की बात करें खासता कि इस plant को अगर आपको बुशी बनाना है बुशी का मतलब है कि इसको आपको घना बनाना है और आप चाहते हैं कि plant आपका छोटा ही रहे ड्वार दिखे और काफी घना दिखे जैसे कि मेरा plant है आप देख रहा है कि यह plant यहां से थोड़ा सा बुशी नहीं है क्योंकि अनफॉर्चुनेटल अभी तीनिक पहले मेरा एक पैक्ट थोड़ा सा इसकी जो यह stems है इस पर उसने उचल कूद मचाई और जिसकी वज़ा से मेरा stem तूट गया तो लेकिन यह काफी बुशी प्लांट है अब यह यह काफी बुशी प्लांट है इसकी आप तना देख सकते है इस stem देखे काफी मोटा है तो फ्रेंट इसको बुशी बनाने के लिए क्या रहता है कि प्लांट को आप इस जगशा से ऊपर से यह आठ इंच के campus कर दीजें के इसकोपर किन करना है कि करने से क्या होगा जो इसके अंद़ के जो oxine hormones है, वो induced हो जाते हैं, जिससे जो branch है, आपकी branching कभी यहां से भी आप देख रहे हैं, node यहां से आपकी एक दूसरी branch निकल सकती है और एक यहां से भी निकल सकती है इसी तरह से जो plant है, उसमें यह secondary branches निकलती है जिससे plant यह बुशी हो जाता है for example friend देखे, मैंने एक दिन इस plant को यहां से काटा था, कट किया था आप देख रहे होगे, यहां से मैंने इसको कट किया था, यह देख रहे यहां से मैंने इस पे कट लगाया था, जिसकी वज़ा से मुझे ही तीन branches मिली, एक दो एंड तीन, और यह चौथी ब्रांच यहां से दुबारा से निकल रही है तो friend इस तरह से प्रूनिंग करते रहना चाहिए, जिसकी वज़ा से प्लांट आपका बुशी बन जाता है और देखने में काफी सुंदर भी लगता है तो friend बात करते हैं, अब हम इसको प्रूनिंग के लिए आप किसी भी टूल का यूज कर सकते हैं बेसिकली मेरे पास कोई प्रूनर नहीं है तो मैं नॉर्मल कैची चू होती है सीर्जर होती है, मैं उससे प्रून कर देता हूँ क्योंकि यह काफी डेलिकेट स्टैम है इसका जो इस्टैम है मल्टिप्लाइ करना है एक से दो तीन कॉपीज बनानी है तो फ्रेंड बहुती असान तरीका है इसको प्रूपेगेट करना बहुती है किसी भी रूटिंग हॉर्मोन की जरूरत नहीं होती बिना रूटिंग हॉर्मोन की भी आप इसको प्रोपेगेट करते हैं, वो कैसे मैं दिखाता हूँ, देखे फ्रेंड, हमेशा किसी भी प्लांट को प्रोपेगेट करने के लिए सेमि हाड़वुड का यूजssä करना चाहिए, सेमि हाड़वुड मीजि इसमें थोड़ी सी आपको दिख रहा है के यह भुए ह्ला मीज़ चाल सी आपको दिखाई दे रही होगी यंज देखें यहाँ पर यह चाल सी, इसको सेमि हाड़वुड कहते है मेंस कि तना जो है वो डेलिकेट भी है बट इसमें च्छाल भी आई हुई है लाइक इसमें बार्क भी है सेमी बार्क जिसको बोलते हैं और इस प्लांट के प्रोपेगेट के लिए आप हमेशा वी शेप यह आपको वी शेप दिख रहा है वी शेप टहनी को सेलेक्ट करना ज़िए यहां से कट मारना है कट मारने के बाद आपको यह पूरी ब्रांच यह आपको पूरी ब्रांच जो है वो आपको मिल जाएगी इसको लेना हैं ओर बिना किसी रूटिंग हार्मोन लगाए हुए एक छेद बनाना है उंगली से और उसमें अंदर धास देना है जैसे आपने देखा होगा, कि मैंने यहां एक already stem लगा रखा है, मैं इसको disturb नहीं करना चाहता, क्योंकि अगर इसमें routing induce हो रहा होगा, तो वो disturb हो जाएगा, और यह आप देख रहे हैं, एक ब्रांच यह है, और नीचे इसका main stem है, तो friend, यह आप देख सकते हैं, कि मैंने इसको किस इस तरह से प्रोपेगेट किया है, तो इस तरह से प्रोपेगेट करने के लिए आपको हमेशा वीशे ब्रांच का यूज करना है, और याद रखे के ब्रांच है, वो semiwood होना चाहिए, यानि कि उसमें थोड़ा सा बार्क होना चाहिए, और यह प्लांट एजी तो इसको एक ऐसे प्लेस पर रखिए, जहाँ पर disturbance कम से कम हो और वलकी बिल्कुल भी ना हो, फ्रेंड अभी बात करते हैं, इसमें कौन-कौन से कीड़े लगते हैं, क्या-क्या diseases होती है, तो फ्रेंड जैसे कि मेरे पास ये प्लांट आठ साल से है, और मैंने अभी तक इसम में कोई भी disease लगी हो, नहीं मैंने कभी इस पर कोई pesticide का छिड़काओ किया, लेकिन हा फ्रेंड मैंने एक बार इसमें insect देखा था, इसमें कभी-कभी millibug का tag हो जाता है, या कभी-कभी aphids का tag हो जाता है, और जो aphids का tag होता है, वो ये apical stem, जो आपको ये उपर का stem दिख क्योंकि mostly ये अपर ब्रांच में ही, ये millibug का या aphid का tag होता है, और आपको लगता है कि आप ये ब्रांच नहीं काट रहें, आपकी ज्यादा कलियां हैं, आप जाते हैं कि कलियां आपकी ऐसी रहें, और aphid और millibug भी खतम हो जाएं, तो friend आप एक काम कर सकते हैं, आप ज 13.6 SL, उसका भी आप स्प्रे कर सकते हैं, और friend जादा स्प्रे की जरुरत नहीं है, क्योंकि I think इस पर जादा इंसेक पैस्ट लगते नहीं है, तो friend अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो please इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, औ और मिलते हैं अगली वीडियो में, टाटा बाए!